Hello everyone, welcome back to my channel. Don't break my heart into million pieces का नेक्स्ट एपिसोड लेकर आई हूँ। चलिए शुरू करते हैं इसका अगला एपिसोड। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और मुझे बताना कि ये ff आपको कैसा लग रहा है। पिछले एपिसोड में हमने देखा था विंग जो बहुत टूट गया था, कोई उसे फोर्स कर रहा था wangji के साथ ये सब कुछ करने के लिए और वो बस वही सब कुछ कर भी रहा था क्योंकि वो मजबूर था, बहुत मजबूर था। उसे बहुत पैसा चाहिए था और उतना पैसा ना वो wangji से नहीं मांग सकता था या फिर उतना पैसा वो अपने किसी भी जान पहचान के इंसान से नहीं मांग सकता था क्योंकि उनके पास है ही नहीं। और हाँ, wangji के पास है, उसके फ्रेंड्स के पास है, बट इतना पैसा कोई भी उसे नहीं देगा, कोई भी नहीं देगा। और विंग उधार तो नहीं ले सकता। अगर उसने कहीं से उधार लिया या फिर बैंक से लिया, बैंक में उसका ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कर्जा है तो उसे लोन मिलना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और उसे अभी इतने पैसे की ज़रूरत है कि वो समझा नहीं सकता अपना सिचुएशन किसी को भी, वो समझा नहीं सकता। उसके सामने बस वो यही देख पा रहा था कि उसकी मदर है और उसे अपनी मदर को बचाना है। बहुत कोशिश करने के बाद भी जब वो फेल हो गया तब जाके उसके सामने ये रास्ता आया था और उसे मजबूरी में ये रास्ता अपनाना पड़ा। उसे अभी ऐसा फील हो रहा था कि wangji रिकवर कर जाएगा, ये एक नॉर्मल ब्रेकअप है और कुछ नहीं। wangji उसे भूल जाएगा, उसे टाइम लगेगा। wangji बहुत इमोशनल पर्सन है, उसे टाइम लगेगा विंग को भूलने में, बट वो भूल जाएगा विंग को। लेकिन अगर अभी विंग ये ना करेगा, अगर अभी विंग ने ये नहीं किया तो उसे पैसे भी नहीं मिलेंगे और उसकी मदर, विंग अपनी मदर को बचा भी नहीं पाएगा। विंग ये रिस्क कभी भी नहीं ले सकता। अब कुछ कड़वे सच जो विंग को पता है, लेकिन क्या है ना, विंग ने कभी उन बैड साइड्स को कभी नहीं देखा। विंग ने बस गुड साइड्स को ही देखा है, जैसे कि उसके दोस्त जो उसके साथ बहुत ही अच्छे हैं, वो लोग कभी भी ये नहीं दिखाते। wangji अलग है, अ, विंग के दोस्त नी हुसैन, वेनिंग और जियांग चेंग, वो कभी भी ये नहीं दिखाते कि वो बहुत अमीर है, विंग बहुत गरीब है, उनके स्टैंडर्ड नहीं मिलते। विंग के दोस्त ये नहीं दिखाते विंग को, बट विंग को ये भी पता है कहीं ना कहीं उनके फैमिली मेम्बर्स, विंग के जो दोस्त है ना, अ, जियांग चैंग, नी हुसैन, वेनिंग, इनके फैमिली मेम्बर्स बिल्कुल भी विंग को पसंद नहीं करते। इन तीन सालों के दौरान कॉलेज में मीटिंग्स हुआ, पेरेंट्स मीटिंग्स या फिर बहुत कुछ ऐसा हुआ, इवेंट हुआ, वहाँ पर जब विंग ने उनके फैमिली मेम्बर्स से, मतलब अपने फ्रेंड्स के फैमिली मेम्बर्स से बात किया तो विंग को ये अच्छे तरीके से फील हुआ कि उनको बिल्कुल भी विंग पसंद नहीं है क्योंकि विंग का स्टैंडर्ड बहुत ही ज़्यादा लो है।
तो इसीलिए इसीलिए विंग कभी भी कभी भी अपने फ्रेंड्स के घर नहीं गया और ना ही उनसे कोई मदद मांगने का उसको हिम्मत हुआ कि वो मांगे कुछ भी मदद, क्योंकि उसको पता है इतना बड़ा अमाउंट सुनकर ना पहले तो उसके फ्रेंड्स का जो फैमिली है, उन, उसका जो फ्रेंड्स है जैसे नी हुसैन, वेनिंग और जियांग चेंग, ये शायद विंग को हेल्प करने के लिए जिद करेंगे अपने फैमिली मेम्बर्स से, क्योंकि वो तीनों तो काम नहीं करते, वो अपने फादर के ही पैसे लेंगे और विंग को हेल्प करेंगे। तो अगर वो लोग जिद करेंगे तो उनको लगेगा कि विंग उनको अपने फ्रेंड्स को प्रेशराइज कर रहा है और उनके सामने विंग का इमेज कैसा हो जाएगा। साथ ही में उनको पता है, मतलब विंग को पता है कि उनसे विंग को हेल्प नहीं मिलेगा। विंग को अच्छी तरीके से पता है क्योंकि वन फैमिली भी विंग को पसंद नहीं करता, जंग फैमिली भी बिल्कुल नहीं पसंद करता, नी फैमिली में मतलब नी मिंजो ऐसा है कि वो केयर ही नहीं करते, वो ऐसा नहीं कि पसंद ना पसंद ऐसा कुछ नहीं, वो विंग को मतलब ऐसा कुछ देखते ही नहीं है, पसंद ना पसंद इस नज़रिए से वो नहीं देखते विंग को। तो विंग को पता है। और wangji, विंग को डर लगता है wangji से हेल्प लेने में। होता है ना कि अक्सर आप जिससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो उससे हेल्प लेने से आपको डर लग जाता है कि कहीं ये इंसान बाद में जाके ये बात मुझे सुना ना दे, और साथ ही में इतना बड़ा अमाउंट। विंग को पता है wangji भी तो कोई काम नहीं करता, वो तो जाएगा अपने अंकल के पास या फिर अपने ब्रदर के पास, वहीं से पैसा लेकर आएगा वो। विंग wangji के फैमिली से पर्सनली कभी नहीं मिला था क्योंकि तीन सालों के दौरान wangji का जो फैमिली मेम्बर है उसका ब्रदर और अंकल एक बार के लिए भी कॉलेज इवेंट और कॉलेज में कोई भी फंक्शन हो, मीटिंग हो, वो लोग नहीं आए थे, तो विंग उनसे नहीं मिला था। तो विंग को ऐसा लग गया था कि यार वो भी मुझे पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली wangji का फैमिली तो अपने दोस्त मतलब विंग के दोस्त से भी ज़्यादा ऊपर है ना, दोस्त के फैमिली से भी ज़्यादा ऊपर है। तो ये सब कुछ सोचने के बाद लगातार तीन दिनों से अपने खुद के जान पहचान के लोग, रिश्तेदार, बैंक, हर जगह ठोकर खाते खाते लास्ट में जब विंग होप छोड़ चुका था, उसको लगा था अब कुछ नहीं हो सकता, उसकी मदर अब नहीं रहेंगी, विंग अपनी मदर को नहीं बचा पाएगा, तब जाके उसके सामने एक रोशनी का किरण आया था जो कि बहुत पेनफुल था। अक्सर जब होपलेस इंसानों के सामने रोशनी का किरण आता है ना, एक रास्ता खुल जाता है, तब इंसान खुश होता है। बट विंग के सामने जब रास्ता खुला तो विंग का दिल टूट गया था, विंग का दिल हजार टुकड़ों में टूटा था और विंग अपने दिल को कभी भी समेट नहीं पाएगा, कभी भी नहीं। विंग को ये अच्छे तरीके से पता है। पूरा रात विंग हॉस्पिटल में यही सब कुछ सोचता रहा था, उसे नींद ही नहीं आया था। सुबह के टाइम जाके उसे नींद आया था, लेकिन वो ज़्यादा देर तक सो नहीं पाया क्योंकि डॉक्टर्स आ गए थे विंग के मदर को देखने के लिए, चेक करने के लिए।
डॉक्टर्स ने चेक किया और कहा कि इम्प्रूव हो रहा है। विंग की मदर धीरे धीरे अपने कंडीशन से बाहर आ रहे हैं। वो ना एक अलग ही जोन में चले गए थे। धीरे धीरे उनका माइंड काम करना बंद कर चुका था। वो धीरे धीरे सब कुछ भूलने लग गए थे। मतलब उनका दिमागी हालत सही नहीं था। साथ में वो बहुत ज़्यादा ही स्ट्रेस लेती थी। अपने ही दिमाग में कुछ सोच कर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती थी। तो उनका हालत ना बहुत ख़राब हो गया था, बट अभी धीरे धीरे डॉक्टर्स के केयर में विंग का जो मदर है ना वो रिकवर कर रही थी। विंग यही सुनकर बहुत ज़्यादा खुश था। वो आज उसे कॉलेज जाना था क्योंकि उसे ऑर्डर मिला था कि वो कॉलेज बंद नहीं कर सकता है। तो वो अपनी मदर से बाय बोलकर वहाँ से निकल गया था। विंग घर आया, आने के बाद वो फ्रेश हुआ। फ्रेश होने के बाद रेडी होकर वो कॉलेज चला गया। कॉलेज जाके ही आज उसने कुछ अलग देखा, क्योंकि उसके सारे दोस्त उससे बात नहीं कर रहे थे, उसे इग्नोर कर रहे थे और उसे बहुत ज़्यादा गुस्से से देख रहे थे। बट विंग को एक्टिंग करना ही था। विंग ने हैप्पीली उनको गुड मॉर्निंग कहा। विंग खुद से ही उनसे बातें कर रहा था, उन्हें जान जानकर अपने रिलेशनशिप के बारे में बोल रहा था और बोल रहा था कि वो कितना खुश है अपने रिलेशन में। wangji, जो कि वो खुद भी कॉलेज आया था, लेकिन वो आज विंग से एक भी बात नहीं कर रहा था और ना ही वो वहाँ पर बैठा था जहाँ पर उसके सारे दोस्त बैठे थे, नी हुसैन, जियांग चैंग, वेनिंग बैठे थे, विंग बैठा था, वहाँ पर वो बैठा भी नहीं था। वो अलग जाके बैठता है और जैसे कि वो पुराना wangji बनने की कोशिश कर रहा है, जो ना ही किसी से कोई बात करता था, ना ही उसे फ़र्क पड़ता था किसी के आने से जाने से। मतलब वो जैसे पुराना wangji था ना, किसी से भी कोई लेना देना नहीं था, वो बनने की कोशिश कर रहा था। बट विंग कैसे उसे ऐसे बैठने दे सकता था। विंग गया और wangji से बातें करने लगा। जियांग चैंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। नी हुसैन और वेनिंग तो बस देखे जा रहे थे मुंह खोलकर, क्योंकि विंग सच में wangji को हर्ट कर रहा था। वो wangji से जाके जानबूझकर बातें कर रहा था, अपने रिलेशनशिप के बारे में बोल रहा था wangji को, और wangji कोई भी जवाब नहीं दे रहा था, वो बस चुपचाप सुन रहा था। ऐसे ही लगभग पंद्रह दिन गुजर गया था और हर दिन, जैसे हर दिन विंग एक अलग ही तरकीब सोचकर कॉलेज आता था कि आज wangji को ऐसे परेशान करना है, wangji को ऐसे हर्ट करना है, ऐसी बातों से wangji को हर्ट करना है, जलाना है, और वो वही करता था। साथ में उसका वो बॉयफ्रेंड भी, मतलब wangji के सामने ही शायद विंग को उठाता था, विंग को ले जाता था, विंग को छोड़ने आता था, और उनका वो लवी डवी मोमेंट जो कि क्रिएट किया जाता था वो भी wangji के सामने होता था। wangji को इतना बुरा फील होता था ना, मतलब वो इतना डिप्रेशन में चला गया था। वो चाहता तो वो कॉलेज बंद कर सकता था, बट वो हर दिन एक होप के साथ कॉलेज जाया करता था कि आज तो विंग उससे बात करेगा और आज सब कुछ क्लियर हो जाएगा। विंग मजाक कर रहा है, ये सब सच थोड़ी हो सकता है, अचानक से ये क्या हो रहा है। तो wangji एक होप के साथ कॉलेज आता था और हर दिन wangji का दिल टूटता था, हर दिन।
आज एकदम ही हद हो गया था। आज कॉलेज के बाद विंग और जियांग चंग में बहुत ही ज़्यादा लड़ाई हो रहा था, बहुत ज़्यादा लड़ाई, क्योंकि जियांग चंग के सर के ऊपर से हर एक बात जा रहा था और उसे विंग पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उसे लग रहा था कि विंग बहुत ज़्यादा लालची है और वो मतलब अपनी लालच के चक्कर में आके wangji का फीलिंग्स जो है ना, wangji के दिल को तोड़ रहा है, wangji के फीलिंग्स के साथ उसने खेला है। तो जियांग चंग विंग को बोलता है कि तुम वी वुशियान, अगर तुम्हें पैसा ही चाहिए था तो तुम wangji से भी मांग सकते थे। तुम्हें क्या लगता है wangji तुम्हें वो पैसा नहीं दे पाता जो वो तुम्हारा वो बॉयफ्रेंड तुम्हें दे रहा है? विंग ने पहले तो जियांग चंग को इग्नोर करने की कोशिश किया, वो जवाब नहीं दे रहा था जियांग चंग के बातों को, बट बाद में जब ये चीज़ें बढ़ा ना तो विंग का भी गुस्सा उतर ही गया था, क्योंकि विंग एकदम ही फ्रस्ट्रेटेड था। वो अपने दिल में जानता था कि उसे कैसा फील होता है हर दिन ऐसा बिहेव करने में। वो अपने दिल में जानता है कि वो क्यों कर रहा है ऐसा। तो उसे खुद पर अब कंट्रोल नहीं हुआ। उसने कहा, शट अप जियांग चंग, मेरे लाइफ को लेकर कुछ भी मत बोलो, ठीक है? तुम मेरे बारे में जानते ही क्या हो। जियांग चंग ने विंग की बातों को सुना और स्मृत किया और बोला, क्या जानता हूँ उसे क्या मतलब है? विंग, हम सब तुम्हारे लाइफ के बारे में जानते हैं। तुम एक मिडिल क्लास से भी नीचे वाले फैमिली से बिलोंग करते हो। वो तो हम हैं जो तुम्हारे साथ दोस्ती किए हैं, वरना पूरे कॉलेज में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो इंटरेस्टेड होगा तुम्हारे साथ फ्रेंडशिप करने में। यह सुनकर ना विंग का दिल टूट गया था। सच में वो यही वर्ड से तो डरता था। वो फर्स्ट डे से, जब से उसने अपने दोस्त बनाए ना, उस दिन से आज तक इसी वर्ड से ही तो डरता था कि कहीं उसके फ्रेंड्स उसे ये ना कह दे कि तुम गरीब हो और हमने तो बस दया करके तुम्हें तुम्हारे साथ दोस्ती किया है, हमारे बिना अगर हम ना होते तो तुम्हारा दोस्त कोई भी नहीं होता। विंग इसी से तो डरता था और आज यही हो गया। तो विंग ने कुछ भी नहीं कहा। विंग को बहुत गुस्सा आ रहा था, बस उसने कुछ भी नहीं कहा। उसे दर्द भी हो रहा था अपने दिल में। wangji जो कि ये सब कुछ सुनता है, बट वो ना रुकता नहीं, वो सामने आगे निकल गया था। बट जियांग चैंग दौड़ के जाता है, wangji को पकड़ता है और विंग के सामने लेकर आता है। आने के बाद जियांग चैंग ने कहा, देखो तुमने तो एक अच्छा खासा इंसान को बर्बाद कर दिया, तुमने एक इंसान के दिल को कितना तोड़ा है, तुम्हें महसूस भी हो रहा है? नहीं, तुम्हें नहीं हो रहा है विंग, कुछ भी महसूस नहीं हो रहा, क्योंकि तुम सेल्फिश हो, तुम बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो। तुम इतने ज़्यादा लालची बन गए कि तुम्हें एक इंसान का प्यार ही नहीं दिखा। एक इंसान तुमसे कितना प्यार करता है वो भी नहीं दिख रहा। हाँ, विंग, तुम बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश हो, बहुत ही ज़्यादा। अब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो कुछ भी हुआ है वो सही हुआ है। wangji, तुम बिल्कुल भी अपने दिल को छोटा मत करो, क्योंकि जो कुछ भी होता है वो सब अच्छे के लिए होता है। तुम्हें पता है ना? हाँ, अगर विंग तुम्हारे लाइफ में होता ना तो वो तुम्हारे लाइफ को डिस्ट्रॉय कर देता, तुम्हारे सारे पैसे को खा जाता और फिर जाके किसी और के साथ चला जाता।
ऐसा ही होता, क्योंकि ये इंसान ऐसा ही है। wangji ने ये सुना और wangji ना जियांग चंग के हाथों से खुद का जो हाथ है वो हटाता है, छुड़ाता है और बोलता है, मुझे जाना होगा घर। बोलकर wangji जाने लगता है। विंग को इतना बुरा लगा ना, विंग ने wangji का हाथ पकड़ लिया और wangji को रोक लिया। अपने सारे दोस्तों की तरफ देखा और बोला, क्या सच में तुम लोगों को ऐसा लगता है? बताओ, एक चीज़ बताओ जो इन सालों में, इतने दिनों में मैंने तुम लोगों से लिया है। एक चीज़, मुझे एक आइटम गिनवाओ जो मैंने तुम लोगों से लिया है। एक पैसा लिया है। जब भी हम होटल, रेस्टोरेंट जहाँ पर भी जाते थे, मेरे पास चाहे कितना भी पैसे का कमी हो, लेकिन मैं अपने हिस्से का पैसा देता था। याद करो नी हुसैन, तुम्हारे पास भी पैसे नहीं होते थे, मैं ही देता था तुम्हारा बिल, याद है? <laughs> विंग मतलब उसके आंखों से आंसू गिर रहे थे और वो हंस रहा था, पता है। फिर विंग ने जियांग चंग को कहा, तुम जियांग चंग अपनी मदर से इतना ज़्यादा डरते हो कि उनसे पॉकेट मनी मांगने में भी तुम्हें डर लगता है। तुमने कितनी बार अपने उन गर्लफ्रेंड्स को जो बस एक दो महीने के लिए ही बनते हैं तुम्हारे, उनको गिफ्ट देने के लिए मेरे से पैसे लिया है। हाँ, ये भी बात है कि तुमने कुछ दिनों बाद जब तुम्हें पॉकेट मनी मिल जाया करता था तब तुम मुझे दे देते थे, बट हेल्प तो मैं तुम्हारा भी करता था। कभी भी मैंने, कभी भी मैंने तुम लोगों से कुछ भी हेल्प मांगा है, कुछ भी, एक फूटी कौड़ी का भी हेल्प मैंने तुम लोगों से नहीं मांगा है। मैं खुद के मेहनत से इतनी दूर तक आया हूँ, ना ही पढ़ाई में ना ही फाइनेंशियली मैंने किसी से भी हेल्प लिया है। तो मुझे बताओ मैं कैसे तुम लोगों के नज़र में सेल्फिश हो गया, कैसे? मुझे इस रिलेशनशिप में नहीं रहना wangji के साथ। ये एक सिंपल बात है, इसे तुम लोग इस तरीके से लोगे मुझे नहीं पता था। और हाँ, ये बात तो सही है कि मैं बहुत ज़्यादा गरीब हूँ, मैं बहुत ज़्यादा गरीब हूँ और मेरे जैसे लड़के के साथ तुम लोगों का फ्रेंडशिप ये अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। बोलकर विंग ना wangji का हाथ छोड़ देता है और वहाँ से जाने लगता है। जियांग चंग, नी हुसैन और वेनिंग साथ में wangji सभी विंग की तरफ देख रहे थे। विंग के आंखों से इतने आंसू गिर रहे थे ना, विंग बार बार अपने आंसुओं को पोंछने की कोशिश कर रहा था, बट बार बार उसके आंखों में आंसू आके ना सब धुंधला हो रहा था। तभी wangji चिल्ला पड़ता है क्योंकि एक गाड़ी आके ना एकदम विंग के सामने ही रुका था। विंग को थोड़ा सा लग भी गया था, जिससे विंग गाड़ी के ऊपर ही गिर गया था। वो गाड़ी और किसी का नहीं, फैंग लिन का है। फैंग लिन ने जैसे ही विंग को ऐसे देखा ना, वो तुरंत गाड़ी से बाहर आता है और विंग को उठाने लगता है। wangji भी जाने लग गया था, बट wangji ने जैसे ही देखा फैंग लिन को, वो रुक गया था।
जियांग चंग, नी हुसैन और वेनिंग भी जाने लग गए थे, बट वो भी रुक गए थे रास्ते में ही, वो लोग देख रहे थे। फैंगलिन ने विंग को उठाया और फैंगलिन विंग को चेक कर रहा था कहीं विंग को चोट तो नहीं आया। विंग के आंखों से बार बार आंसू गिर रहे थे, मतलब पूरा आंसू गिर रहा था। तो फैंगलिन आंसुओं को पोंछ कर बोल रहा था कि क्या हुआ विंग, सब ठीक है ना, तुम्हें चोट लग गया है इसलिए रो रहे हो, क्या हुआ बताओ विंग, बताओ क्या हुआ। बट विंग कुछ नहीं बोल रहा था। विंग जल्दी से बोलता है मुझे जाना है यहाँ से, बोलकर विंग सीधा ड्राइवर सीट के बगल में पैसेंजर सीट में आने लग गया था। फैंगलिन ने उसको हेल्प किया और उसको बिठाया, उसका सीट बेल्ट बांधा। फिर फैंगलिन विंग को लेकर वहां से निकल गया था और वो चारों इंसान wangji, नी हुसैन, वेनिंग और जियांग चैंग बस उनको देखता ही रह गया था। अब वेनिंग ने कहा, इतनी देर तक वो चुप था, वेनिंग ने कहा आज कुछ ज़्यादा ही हो गया, सच में जियांग चंग तुम्हें ये सब कुछ नहीं बोलना चाहिए था। wangji और विंग के बीच प्रॉब्लम है, अगर उनका रिलेशनशिप टिकना है तो वो टिक जाएगा, अगर नहीं टिकना है तो वो नहीं टिकेगा, तुम जो भी कर लो, लेकिन तुम ऐसे ही विंग पर एलिगेशन नहीं लगा सकते और विंग को हमारे फ्रेंडशिप को लेकर ऑनेस्टी पर ऐसे बात नहीं करना चाहिए था। आज विंग से हमारा फ्रेंडशिप भी टूट गया, बोलकर वेनिंग वहां से चला गया। नी हुसैन को भी बहुत बुरा लग रहा था, उसे लग रहा था कि सब कुछ उसकी वजह से हो गया है, क्योंकि वो जियांग चंग को ना ऐसे बोल रहा था कि विंग ऐसा कैसे कर सकता है, क्यों करा है। नी हुसैन का जो आदत है वही कर रहा था, वही सुनकर शायद जियांग चंग को गुस्सा आ गया था। नी हुसैन ना बार बार सॉरी बोल रहा था और बोल रहा था सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, अब विंग हमसे कभी भी बात नहीं करेगा, कभी भी नहीं, बोलकर वो भी रोता हुआ चला गया था। जियांग चंग को भी बहुत बुरा लग रहा था, बहुत ज़्यादा, उसे गिल्ट महसूस हो रहा था क्योंकि विंग ने जो कुछ भी कहा है ना वो सब कुछ सच है। आज तक विंग ने कभी अपने फ्रेंडशिप का फ़ायदा नहीं उठाया है, कभी भी नहीं। जियांग चंग को बहुत ज़्यादा बुरा फील हो रहा था अभी, जब सब कुछ हो गया तब जाके उसको बुरा फील हो रहा था। और wangji वो तो बस अब किसी भी हालत में नहीं था, वो जैसे तैसे घर जाता है। इन दिनों उसका हालत इतना बुरा था ना कि उसके अंकल, उसका ब्रदर सब भी उसको नोटिस कर रहे थे। लैंड शिचान ने wangji से बहुत बार पूछा कि क्या हुआ है, बट wangji कुछ बताता ही नहीं। लैंड शिचान जो कि wangji का बड़ा ब्रदर है, बड़ा भाई है, वो wangji के कॉलेज में थोड़ा सा पता लगाता है तो उन्हें पता चलता है कि wangji का रिसेंटली ब्रेकअप हुआ है। उनको पता ही नहीं था कि उनका ब्रदर रिलेशनशिप में भी था। तो वो समझ सकते हैं अगर wangji का ब्रेकअप हुआ है तो वो अपने ब्रदर को ना मेंटली सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन आज जब wangji घर आया ना तो वो पूरा ऐसे ब्रेकडाउन लग रहा था, उसके अंदर कोई होप नहीं था, कुछ नहीं था, उसके आंखों में आंसू था और वो बहुत बुरी तरीके से रो रहा था। लैंड शिचान ने wangji को संभाला, बट अब wangji ने कुछ डिसाइड कर लिया था, वो अब यहाँ पर नहीं रहना चाहता था। उसे पता है यहाँ पर एक एक पल उसे नरक जैसा महसूस होगा, नरक दिखाएगा एक एक पल।
वो विंग के बिना कैसे रहेगा? उसे बहुत पेन हो रहा था, अपने दिल में उसे बहुत पेन हो रहा था और अभी भी उसको रीज़न नहीं पता था। क्या विंग को पैसे चाहिए थे? wangji देता ना विंग को पैसा। wangji अपने अंकल से मांग कर विंग को पैसा देता। विंग को जितना पैसा चाहिए था, विंग को जो कुछ भी चाहिए था, विंग को जैसा भी लाइफस्टाइल पसंद था, विंग को अगर स्पोर्ट्स कार पसंद है, विंग को अगर लग्जरियस लाइफ पसंद है, तो वो सब कुछ wangji देता ना। wangji के पास इतना पैसा है, उसे बस अपने अंकल को बोलना था और सब कुछ हो जाता। बट विंग, उसने एक बार भी wangji से क्यों नहीं कहा? wangji को इतना पेन फील हो रहा था ना, उसे लग रहा था कि विंग ने बस पैसे के लिए wangji को छोड़ा, बस पैसे के लिए और किसी चीज़ के लिए नहीं। तो wangji को गुस्सा भी आ रहा था, दर्द भी महसूस हो रहा था, उसका इमोशन एकदम मिक्स हो गया था। अब होता है ना कि जब हम दर्द में होते हैं ना, तब जो इंसान हमें दर्द देता है उसका बस बैड साइड जो हम देखते हैं ना उसको ही याद रखते हैं। उससे पहले जितना भी हैप्पी मोमेंट होगा, जितना भी अच्छा चीज़ उस दूसरे पर्सन में होगा ना, वो सब हम भूल जाते हैं, बट वो बैडनेस हमें याद रहता है। तो विंग का वो जो लुक है, वो जो एटीट्यूड है कि हाँ मैंने इसीलिए तुम्हें छोड़ा है, मुझे उससे ये सब कुछ मिल रहा है, मुझे अपने न्यू बॉयफ्रेंड से ये सब कुछ मिल रहा है, इसीलिए मैंने छोड़ा है। तो wangji ने ये अपने दिमाग में गांठ बांध लिया था कि विंग ने बस पैसे के लिए, बस पैसे के लालच में आके, एक लग्जरियस लाइफ के लालच में आके उससे छोड़ा है, wangji को छोड़ा है। ये सोच लेकर ही wangji ने खुद को संभाला और wangji चाइना से लंदन चला गया पढ़ने के लिए। पढ़ना तो दूर की बात है, वो विंग के यादों से, विंग से दूर जाना चाहता था, इसलिए वो चला गया। जियांग चंग, जब जियांग चंग को ये न्यूज़ मिला ना कि wangji चला गया है, क्योंकि उस दिन के बाद से ना ही wangji कॉलेज आया था, ना ही विंग कॉलेज आया था। तो जैसे ही जियांग चैंग, नी हुसैन और वेनिंग को ये पता चलता है ना, तो उन्हें तो एक शौक लगता ही है, साथ में जियांग चैंग को लगता है कि उसे विंग को बताना चाहिए ये चीज़। तो वो निकल पड़ता है कॉलेज ख़त्म होने के बाद। विंग के मदर जिस हॉस्पिटल में एडमिट थे ना, वहाँ पर आज विंग का जो मदर है उन्हें डिस्चार्ज मिलने वाला था, इसलिए विंग उनका सारा जो सामान है ना उसको पैक कर रहा था और फैंग भी हेल्प कर रहा था विंग का। वहाँ पर जियांग चैंग जैसे ही पहुँचता है ना, वो बस नॉक करने ही वाला था, तभी उसने कमरे के अंदर से आवाज़ें सुना, तो वो रुक गया। दो इंसान बातें कर रहे थे, एक फैंग एक विंग। विंग जो कि अपनी मदर के सामान को पैक कर रहा था और फैंग विंग को देख रहा था। फैंग ने कहा, wangji चला गया है। विंग ने कहा, अच्छा है, अगर वो चला गया है तो ये अच्छा है, वो मुझे जल्द ही भूल जाएगा।
फैंग ने कहा, अगर वो तुम्हें भूल जाए तो ये अच्छा है, मैं और क्या ही कह सकता हूँ। बोलकर उसने कहा, विंग, आज से हम भी नहीं मिलेंगे। तो विंग ने कहा हाँ शुक्रिया मेरा साथ देने के लिए और हाँ मेरा हेल्प करने के लिए। अगर तुम नहीं होते तो मैं अपनी मदर का हेल्प नहीं कर सकता, मैं अपनी मदर को नहीं बचा पाता। फैंग ने फिर कुछ और बातें किया और फिर वो वहाँ से निकल गया। जियांग चंग जो कि दरवाजे के कोने में छुप गया था, फैंग वहाँ से चला गया था। फैंग ने जियांग चंग को नहीं देखा। फैंग के जाने के बाद विंग के कमरे में जियांग चंग आया और बोला, ये क्या हो रहा है? तब विंग की मदर ना सो रही थी। उनके उठने के बाद विंग उनको लेकर घर जाने वाला था। तो उनकी आवाज़ से, जियांग चंग की आवाज़ से विंग की मदद थोड़ी सी जाग गई थी, बट वो फिर से सो गई। उनको इतना मेडिसिन दिया जा रहा था कि वो बस सो ही रहती थी। तो जियांग चंग की आवाज़ से विंग भी चौंक गया था। विंग ने कहा, जियांग चंग तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? जियांग चंग ने कहा, मुझे बताओ क्या हो रहा है? फैंग ने ये क्यों कहा कि वो अब कभी नहीं आएगा? वो तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है ना? हे एवरीवन, आज का एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। ज़रूर कमेंट में बताना कि कैसा लगा है आज का एपिसोड आप सबको, और क्या लगता है विंग अब जियांग चंग को क्या जवाब देने वाला है? क्या जियांग चंग को सब पता हो जाएगा? सब पता चल जाएगा कि विंग के लाइफ में क्या चल रहा था और विंग ने ये सब कुछ क्यों किया है? हाँ, ये देखने के लिए आपको कल तक इंतज़ार करना पड़ेगा। कल मिलेंगे, बाय बाय।